क्या आप जानते हैं कि पश्चिमी विचारधारा ने वर्ष 1543 में इटली के शोधकर्ता ग्याडानो ब्रूनो को जलाकर मार डाला था? ये बोलने के लिए कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, सूर्य पृथ्वी का नहीं। पश्चिम यही सब कई अन्य विचारकों के साथ भी करता आया है। इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद निर्णय आप ही को करना है कि आप पश्चिम के विज्ञान और जीवन शैली की ओर बढ़ते रहेंगे और अपनी अगली पीढ़ियों को ले जाना चाहेंगे या सनातन का प्राचीन जीवन दर्शन और जीवन शैली को अपनी शांति का मार्ग मानेंगे। ब्रह्मांड की वर्किंग और जीवनदायी तत्वों के बारे में पश्चिमी विज्ञान की हाइपोथेसिस हर 10-15 सालों में बदलती क्यों रहती है? नई स्टडी अपने से पुरानी सभी को सिरे से मानो खारिज ही कर देती हैं। यह सिलसिला लगातार चलता ही आ रहा है। जैसे ही उनके मशीनें या इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स बनाने वाले लोग अधिक दूर तक या बारीकी से देखने वाला कोई नया गैजेट बनाते हैं या वे भिन्न तरीके के गणित द्वारा विज्ञान को देखते हैं, तो उनकी थ्योरीज और हाइपोथेसिस कोई नया ही रूप ले लेती हैं, जैसे कि ईश्वर या प्रकृति ने कोई नया ही ब्रह्मांड रच दिया हो। लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं होता। ब्रह्मांड वैसा ही है जैसा करोड़ों वर्ष पहले रचा गया था। न्यूटन ने सत्रहवीं शताब्दी में ग्रेविटी के बारे में कुछ नियम दिए। ये नियम यूनिवर्सल यानी कि पूरे ब्रह्मांड में सही कार्य करने वाले बताए गए, किंतु क्वांटम थ्योरी और डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ने इनकी अब तक की कॉस्मोलॉजी और ग्रेविटी की समझ को गलत और नकारा सिद्ध कर दिया। इनकी वैज्ञानिक दृष्टि में black holes, dark matter, dark energy नाम के नए फैंसी टर्म्स पैदा हो गए। हालांकि इन दोनों की ही परिकल्पना सनातन के प्राचीन ज्ञान में पहले से ही अच्छे से परिभाषित है। यही नहीं, डार्क मैटर और डार्क एनर्जी से इंटरैक्ट कर मानव जीवन के अनुभवों को सुधारने के उपाय भी सनातन ज्ञान में सुझाए गए हैं, वह भी अनगिनत काल पहले और तब से अब तक बिना किसी बदलाव या फेरबदल के। दरअसल हुआ यह कि सोलहवीं सदी के बाद ब्रिटिश और अन्य कई यूरोपियन भारत में तलवार के जोर पर आक्रांता बनकर आए और यहाँ के अद्भुत प्राचीन ज्ञान से उनका परिचय हुआ। इनमें से कुछ को इन्होंने गुपचुप तरीके से कॉपी कर लिया। ट्रांसलेशन के द्वारा सनातन के प्राचीन पूर्ण विज्ञान में से आधा अधूरा ही इनकी समझ में आया या हाथ लग पाया। फिर इनमें से बहुतों ने इस ज्ञान को अपना नाम देने के कयास शुरू कर दिए और यह क्रम निरंतर चला ही आ रहा है, वह भी बिना गतिरोध के। यह सब करने के लिए इनको गणित का सहारा लेना पड़ा, जबकि स्वयं सनातन में यह पूरा का पूरा ज्ञान गणित के न्यूनतम प्रयोग व इस पर कम से कम निर्भरता द्वारा सिद्ध किया गया। सनातन के प्राचीन ऋषियों ने सीधे ध्यान।
मनन व चिंतन द्वारा इस ज्ञान का आविर्भाव एवं अनुभव किया और समस्त मानव प्रजाति के आत्मिक व दैहिक कल्याण के लिए दैनिक जीवन में इसे आत्मसात करने की विधि भी बताई, जैसे कि योग, ध्यान, आयुर्वेद, ज्योतिष इत्यादि। और विडंबना तो देखिए कि पश्चिम तो दूर, स्वयं सनातन की भूमि के लोग मैकॉले के सहयोगी बन अपने पुरखों की इस जीवंत व कल्याणकारी शिक्षा एवं ज्ञान पद्धति को छोड़ पश्चिम के छद्म एवं तिलस्मी ज्ञान के ही पीछे हो लिए और अब तक उसी दिशा में चले हुए हैं। दैनिक जीवन में प्रौद्योगिकी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स का अत्यधिक प्रयोग दिव्य मानव अनुभवों को पीछे छोड़ तिलस्म की दुनिया के जाल में फंसाए बैठा है। मनुष्य के दास उसके मालिक बन बैठे हैं। पश्चिमी कॉस्मोलॉजी की यही मूल समस्या है कि उसकी थ्योरीज और हाइपोथेसिस स्वतः अनुभवों और ऑब्जर्वेशन के स्थान पर गणित एवं प्रौद्योगिकी को अपना मास्टर बना अपना पैसों का गणित सिद्ध करने में लगी हुई है और जो भी अपनी मूल संस्कृति और शिक्षा पद्धति को छोड़ इस दुनियावी झांसे में आ रहा है, वह स्वयं अपने मानव जीवन को व्यर्थ ही कर रहा है। समाप्त होते वन और झुलसती पृथ्वी को मानव स्वयं ही समाप्त करने में जोर शोर से जुटा हुआ है, पश्चिम की उसी प्रौद्योगिकी और इलेक्ट्रॉनिक्स द्वारा, जिसका संतुलित प्रयोग इन्हीं सब विनाशकारी दानवों से पृथ्वी और मनुष्य जीवन के उत्तम अनुभवों को संरक्षित करने के लिए किया जाना था। समय कम है, फिर भी है तो मानव प्रजाति और समूची पृथ्वी के पुनरुत्थान के लिए सनातन के प्राचीन ज्ञान को पुनः अपने दैनिक जीवन में स्थापित करने का इससे उपयुक्त समय शायद और कभी न रहा हो।